हरियों पुज्य बापुजी का पावन सत्संग जोदपूर 18 फर्वरी 2023 विशेश सत्र गुरू को ग्यान देने की धतिं मत करो गुरू की सुनी अंसुनी मत करो नहीं तो बहुत बुरा हाल होगा तुम्हारे से कुछ लेना है क्या आज तक कुछ लिया है तुम्हारे पास देने को क्या है आपके पास तो देने का है है अपना अहम अपनी बेवकूफी अपनी चतुराई तुलसी दास की बात मान ले चतुराई चुले पड़ी गूर पड़ो अचार तुलसी हरी के भजन बिन चारो वर न चमार चमड़े वाले शरीर को मैं जगत को सच्चा मान के किताब पड़के भाषड कर दिया धिकार है तेरे इन भाषडों को हमने तो बंद ही करवा दिये तेरे भाषड फिर भी सुधरता नहीं है लाइट नहीं होती है धीट है धीट ताम धाम तो कुछ नारत जी ने जरा साब गिड़ा मारा द्रतराष्ट को रातो रात सूर्दा सब कुछ छोड़के कंगा किनारे चल पड़ा है है दम तेरे में सब छोड़के अभी जा सकता हूँ तो जाएगा भक्त के घर में घुसेगा और क्या भक्तों का खून पियेगा जा नरदा किनारे कोई नहीं पैचाने उधर जा पता चले तेरे नियूरोंस कैसे काम करता है किसी मंचले विद्वान का किताब पढ़के उसी के तरफ चल पड़ा मुर्ख दिक्षा का मतलब क्या है जो गुरू से दिक्षा ली है गुरू की दिशा के अनुसार साधन बजन करना चाहिए वो तो है नहीं अकल हम बाविश साल से रहता हूं बाविश युगों तक रहे कुछ नहीं मिलेगा अपनी मनमानी करने से हमने सुना है माना है वही तुमको प्रतीत होगा अंजान पिया अंजाना है वाड़ी नहीं जाएगी मन नहीं जाता है बुद्धी भी नहीं जाती उस्तत्त को पाने के लिए अनुभवी महापुरुष की संकेत के अनुसार ही चलना पड़ेगा पूचे संत्सरी आशाराम जी बापू के इस चैनल में आपको मिलेगा गुरु भक्ती योग और पूचे बापू जी के दिब्य सत्संगों संदेशो का सारांज योम सत्संग के मुख्य बिंदों का अन्मोल संग रहा सबसे पहले प्राप्त करने के लिए आश्रम दरपड चै जिए पूचे योम